ऑडियो क्रमांक तीन, पुस्तक का नाम सभ्यता, सज्जनता और सुसंस्कारिता का अभिवर्धन, लेखक ब्रह्मवर्चस। नीति सदाचार की घटनाओं को भी प्रकाश में लाया जाए। चोरी, डकैती, हत्या, बलात्कार और ठगी की घटनाएँ समाचार पत्रों में इतनी बड़ी संख्या में छपती हैं कि इस समय जो कुछ भी हो रहा है, जहाँ तहां जो भी घटित घट रहा है, वह गर्हित ही गर्हित है। समाज में बुराइयों के अलावा कहीं कुछ भी ऐसा नहीं दिखाई देता जिसे शुभ और उज्जवल कहा जा सके, इस पर गर्व और गौरव किया जा सके। किसी भी दिन का समाचार पत्र उठाकर देख लीजिए, इस तरह का समाचार होंगे या राजनीति की उठापटक बयानबाजी का विश्लेषण। इन समाचारों विवरणों और विश्लेषणों को पढ़कर मन में यही प्रतिक्रिया होती है कि सर्वत्र अंधेरा ही अंधेरा छाया हुआ है। प्रश्न उठता है कि क्या सचमुच दुनिया में लूट मार, चोरी, डकैती, ठगी और जालसाजी के अलावा कहीं कुछ भी ऐसा नहीं घटता जिसे शुभ कहा जा सके? लोग अक्सर शिकायत करते हैं कि ज़माना बड़ा खराब आ गया है, इतना खराब समय है कि किसी का विश्वास नहीं किया जा सकता। जो लोग प्रतिदिन समाचार पत्र पढ़ते हैं, उनकी दृष्टि में से निम्न प्रकार के शीर्षक अक्सर गुजरते होंगे। निराश प्रेमी ने अपनी प्रेमिका को छुरा घुसाकर घुसा दिया और खुद भी आत्महत्या कर ली। पत्नी ने प्रेमी से मिलकर पति को जहर दे दिया अथवा गुंडों से मरवा दिया। पति ने पत्नी की हत्या कर दी या नाक काट ली क्योंकि उसे पत्नी के चरित्र पर संदेह हो गया था। डाकुओं के एक दल ने गाँव पर हमला कर दिया और सोलह व्यक्तियों का, जिनमें स्त्रियाँ तथा बच्चे भी थे, गोली से उड़ा दिया। इसके बाद भी सभी लूट मार कर चलते बने। अमुक व्यक्ति ने अपनी संख्या के अधिकारियों के जाली हस्ताक्षर बनाकर इतने हजार रुपए बैंक से निकलवा लिए। अब तो ऐसी पत्रिकाएँ भी बड़ी संख्या में छपने लगी हैं जिनमें हर तरह के अपराधों और आपराधिक को अपराधियों के चरित्र व जीवन विवरण को बहुत ही चटकारे लेकर छापा जाता है। इस तरह के प्रकाशित होने वाले मासिक तथा पाक्षिकों की संख्या लगभग हजार बताई गई है। इनमें से कई की प्रसार संख्या चालीस से पचास हजार से लेकर दो से तीन लाख तक है। एक प्रसिद्ध पत्रकार ने प्रकाशक प्रकाशन नीति के इस परिवर्तन की ओर इंगित करते हुए लिखा था, पिछले कुछ महीनों में अधिकांश मासिक पत्रिकाओं की दृष्टि ने जो करवट बदली है वह चिंताजनक है। इन पत्रिकाओं से प्रकाशित कहानियों और अन्य सामग्रियों सामग्री का चयन प्रायः विदेशी पत्र पत्रिकाओं के आधार पर किया जाता है। उनका भारतीयकरण किया जाता है और यह बताने की कोशिश की जाती है कि वह सारी घटनाएँ सत्य हैं। इन कहानियों का नायक आमतौर पर कोई अपराधी होता है और अपराध कथाओं को रोच रोमांचक बनाकर वीरता की शक्ल दी जाती है। हो सकता है इस तरह की कहानियाँ कहीं सच्ची घटनाओं के आधार पर ही लिखी जाती हो, लेकिन प्रश्न यह है कि क्या अब प्रकाशित करने के लिए इसी तरह की सामग्री बची है? इसके अतिरिक्त सचमुच कहीं कुछ ऐसा नहीं घटता जो अनुकरणीय है और अभिनंदनीय है?
क्या भारतीय दर्शन और अध्यात्म हमारे सामाजिक जीवन का रत्ती भर प्रभावित करने में असमर्थ हो गया है? इन दिनों निश्चित ही ऐसी कुछ, बहुत कुछ घट रहा है जिसे अनुचित, अवांछनीय और अपराधपूर्ण कहा जाए। समाज पूरी तरह तहस तमसाच्छादित नहीं हो गया है। जीवन में अंधेरा है तो उजाला भी कम नहीं है। बहुत कुछ अशुभ और अवांछनीय घट रहा है तो ऐसी घटनाएँ भी कम नहीं है जिन पर गर्व और गौरव किया जा सके तथा यह कहा जा सके कि मनुष्यता जीवित है, धरती पर धर्म और नैतिकता, सहायता तथा मानवता जीवित है। फिर इस पक्ष को सामने क्यों नहीं लाया जाता? जीवन और जगत में अंधकार तथा आलोक दानों का ही अस्तित्व विद्यमान है तो क्या कारण है कि आलोक को उपेक्षित छोड़ दिया जाता है तथा अंधकार को इतना महत्व दिया जाता है? इसका एक कारण तो समझ में आता है कि जो स्वाभाविक होता है, उसकी प्रायः उपेक्षा ही होती है। कोई कुत्ता आदमी को काट ले तो यह कोई खबर नहीं बनती, किंतु कोई आदमी कुत्ते का, को काट, अपने से काटने लगे तो खबर बन जाती है। कहीं कोई मानवीय संवेदना को स्पर्श करने वाली घटना घटती है तो उसे अधिक से अधिक पाँच सात लाइन में छापकर इतिश्री मान ली जाती है, जबकि अपराध घटनाओं को लंबे चौड़े विवरणों के साथ प्रकाशित किया जाता है। यह नीति आलोक और अंधकार में असंतुलन उत्पन्न करती है। परिणाम स्वरूप दुनिया उससे भी ज़्यादा बुराई, बुरी दिखाई देने लगती है, जितनी की वह है और अच्छाई उससे भी कम अनुभव होती है जितना कि उसका अस्तित्व है। आवश्यकता इस बात की है कि इस असंतुलन को संतुलन में बदला जाए और अपराधों का जितना लंबा चौड़ा विवरण छापा जाता है, उतना ही विस्तृत विवरण मानवीय आदर्शों को प्रेरणा तथा प्रोत्साहन देने वाली घटनाओं को भी प्रकाशित किया जाए। एक बार यदि अंधेरे पक्ष की उपेक्षा भी कर दी जाए तो कोई विशेष हानि नहीं होगी, जबकि आलोक पक्ष की उपेक्षा करने से भारी, बड़ी भारी क्षति हो रही है। कहा जाए कि इस अति से लाग मनुष्यों को कहा जाए कि इस अति से लोग मनुष्यता के प्रति अपनी आस्था टूटती सी अनुभव करने लगे हैं तो भी यह अत्युक्तिपूर्ण नहीं होना चाहिए। जीवन के इस उज्जवल पक्ष को सामने लाने का सिलसिला यदि चल पड़े तो सचमुच ही अनेकों असंख्य व्यक्तियों को वह आलोकपूर्ण पथ अपनाने की प्रेरणा मिलेगी। यह नहीं भूलना चाहिए कि आलोक अंधकार को दूर करता है और जीवन को जीने योग्य बनाता है। सुबह की रोशनी में रात की कालिमा भूल जाती है। जीवन का उज्जवल पक्ष यदि सामने आने लगे तो मनुष्यता के प्रति आस्था को नया जीवन और नया प्राण मिलता है। फिर यह दुनिया उतनी बुरी नहीं दिखाई देती और उसमें रस बना रहता है। प्रकाश की सुनहरी किरणें किसे अच्छी नहीं लगती, बसंत की बयार किसे स्फूर्त नहीं करती। जीवन के उज्जवल पक्ष को सामने लाने की आवश्यकता समझ लेने के बाद प्रश्न यह उठता है कि इसके लिए किया क्या जाए। प्रेस और प्रकाशन तो स्वतंत्र हैं, सबकी अपनी अपनी नीतियाँ हैं और वे इन नीतियों के अनुसार ही संचालित हैं। इसलिए उन्हें बदलना तो अपने हाथ की बात नहीं, किंतु पाठक उन पर दबाव तो डाल ही सकते हैं। प्रत्येक जागरूक और विचारशील व्यक्ति को चाहिए कि वे अपने क्षेत्र में प्रचलित समाचार पत्रों के संपादकों से प्रेरणा और प्रकाश प्रदान करने वाली घटनाएँ प्रकाशित करने का अनुरोध करें। एक आध दो व्यक्ति इस तरह का अनुरोध करे तो इसे टाला भी जा सकता है। जब बड़ी संख्या में पाठक इस तरह का अनुरोध करेंगे तो संपादकों के लिए इसकी उपेक्षा कर पाना लगभग असंभव ही होगा। आखिर संपादक इसी बहाने से तो इस तरह की घटनाओं को महत्व देते हैं कि पाठक यही माँगता है। पाठक जब इसके विपरीत अनुरोध करेंगे तो संपादकों के भीतर विद्यमान नैतिक चेतना अनुकूल स्थिति उत्पन्न करेगी। जो पत्रिकाएँ केवल अपराध कथाओं पर ही ज़िंदा हैं, उनको पढ़ने, मंगाने, मंगाना या अपने परिवार के किसी सदस्य के हाथ में देना एकदम रोक देना चाहिए। उनसे भी अनुरोध किया जा सकता है कि वे अपराध कथाओं के स्थान पर आदर्शवादी चरित्र निर्माण की प्रेरक कथाएँ प्रकाशित किया करें। उससे किसी भी ग्राहक संग उससे किसी की ग्राहक संख्या घटेगी नहीं। प्रमाण के तौर पर अपने मिशन की पत्रिकाओं का उदाहरण दिया जा सकता है। आदर्शवादी प्रेरणाएँ प्रदान करने वाली घटनाओं को सामने लाने के लिए सहकारी आधार पर स्थानीय प्रकाशक, प्रकाशन योजनाएँ भी बनाई जा सकती हैं। प्रस्तुतिकरण ठीक बन पड़े तो उनकी सफलता में जरा भी संदेह नहीं है। फिर और लोग भी उनका अनुकरण कर सकते हैं। इस प्रकार जीवन का उज्जवल पक्ष सामने लाने के लिए कई प्रयास किए जा सकते हैं। ये आवश्यक भी है क्योंकि जीवन का उज्जवल पक्ष मन को स्फूर्ति देता है और हृदय की उर्मियाँ उत्पन्न और हृदय में उर्मियाँ उत्पन्न करता है। वह अंतःकरण की मंद ध्वनि को मुख करता है। आवश्यकता केवल इसी बात की है कि इसके महत्व को समझा जाए और उस आलोक को प्रस्तुत किया जाए जिसमें अंधकार को निगलने की अखंड शक्ति भरी हुई है।